जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपका Vijaypath Defence Education में। एक बार फिर से हमारी हिमाचल जीके की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। फर्स्ट क्लास आज ये रहेगी जिसमें डेली 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके Himachal Police एग्ज़ाम और आने वाले Forest Guard के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेंगे। हमारे जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन रहेंगे हिमाचल जीके के। सो वीडियो को आपको पूरा देखना है और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को आपको शेयर और लाइक करना है। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, मंडी जिले की कौन सी झील तैरते हुए टापुओं के नाम से जानी जाती है? बाइलिंगुअल क्वेश्चन आपके लिए है। Which lake of Mandi district is known as floating island? तो हिमाचल में एकमात्र ऐसी झील है जिसको तैरते हुए टापुओं की झील के नाम से जाना जाता है और उस झील का नाम है रिवालसर झील। डिस्ट्रिक्ट मंडी में ये स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, सुकेत सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? तो सुकेत सत्याग्रह हिमाचल में 1948 में शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके लिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके लिए रहेंगे। नेक्स्ट वन है, उहल जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो Uhl hydro electric project Himachal Pradesh के कौन से जिले में लगा है? तो डिस्ट्रिक्ट मंडी में उहल जल विद्युत परियोजना स्थित है। आपको बताना है किस नदी के ऊपर जो है उहल जल विद्युत परियोजना बनाई गई है। नेक्स्ट वन, कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश Himachal Pradesh के उत्तर में स्थित है? Which state और union territory is located to the north of Himachal Pradesh? तो जम्मू एंड कश्मीर जो है वो पहले राज्य था, लेकिन अब उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, तो हिमाचल के ये उत्तर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के हिसाब से Himachal Pradesh देश के कौन से स्थान पर है? According to area wise what is the place of Himachal Pradesh in the country? तो हमारे भारत में Himachal Pradesh का 18वां नंबर आता है क्षेत्रफल के हिसाब से। नेक्स्ट वन है, पोंग बांध किस नदी पर बना है? तो पोंग बांध जो है ये ब्यास नदी पर बनाया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है ये। काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। डिस्ट्रिक्ट Kangra में ये स्थित है और इसको जो है वो महाराणा प्रताप सागर बांध के नाम से भी जाना जाता है। और कुछ टाइम पहले पूरे भारतवर्ष में बर्ड फ्लू की बात जो है वो फैली थी। एक बीमारी जो थी वो पूरे हिमाचल में, पूरे भारत में फैली थी। तो पोंग बांध जो है वो उसके लिए भी काफ़ी न्यूज़ में रहा था और वहाँ से एन वन एच फाइव नामक फ्लू जो है वो बर्ड फ्लू में बताया गया था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट वन है, नवाला उत्सव किसके द्वारा मनाया जाता है? तो नवाला फेस्टिवल जो है वो गद्दी जनजातियों के द्वारा जो है वो मुख्य रूप से मनाया जाता है और डिस्ट्रिक्ट चंबा का ये जो है ये मुख्य त्यौहार है। नेक्स्ट वन है, स्थानीय भाषा में थोड़ा का अर्थ क्या होता है? What is the meaning of little in the local language? तो लोकल भाषा में जो है वो थोड़ा का मतलब हिमाचल प्रदेश में खेल कूद को जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, सूर्य मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? Where is the sun temple located in the Himachal Pradesh? आपको यहाँ पे पूरे भारत की बात नहीं की गई है। अगर भारत के लिए पूछा होता तो कोणार्क मंदिर था, और अगर हिमाचल की बात की गई है तो हिमाचल में नीरथ नामक स्थान पे सूर्य मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लबी मेला किस प्रकार का मेला है? तो ये जो है ये व्यापार मेला है जो कि तिब्बत के साथ जो है ये मुख्य रूप से मेला लगता है। नेक्स्ट वन, किस वर्ष में भाग सी राज्य बिलासपुर हिमाचल प्रदेश के साथ मिलाया गया था? In which year the part C state Bilaspur was merge with the Himachal Pradesh? तो 1954 में बिलासपुर को जो है वो हिमाचल प्रदेश के साथ मिलाया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल हमारा बना था। उस टाइम इसके मुख्य रूप से चार जिले थे, मंडी, महासू, सिरमौर और चंबा। उसके बाद धीरे धीरे हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट बनते गए और आज हिमाचल प्रदेश के कुल 12 जिले हैं। नेक्स्ट वन, 1 नवंबर 1966 को पंजाब राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों में विलय होने से हिमाचल प्रदेश के कितने जिले बन गए थे? How many district of Himachal Pradesh were formed by the merger of the hilly region of Punjab state on 1 November 1966? तो उस टाइम के जो हैं वो 10 जिले जो हैं वो 1 नवंबर 1966 को बन गए थे। नेक्स्ट वन है, 2011 की जनसंख्या के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? What was the sex ratio in of Himachal Pradesh as per 2011? तो उस टाइम पे 972 जो है वो 2011 की जनसंख्या के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात था। नेक्स्ट वन, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कितनी लिटरेसी रेट थी, साक्षरता दर कितनी थी? तो 82.80% हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर थी। और सबसे ज़्यादा जो साक्षरता दर है हिमाचल प्रदेश में वो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर की है। नेक्स्ट वन, बिलासपुर राज्य में, सॉरी यहाँ पे जिला पे जिला आएगा, बिलासपुर जिला में सतलुज नदी के ऊपर बना कंदरोर पुल का उद्घाटन कब हुआ था? तो हिमाचल प्रदेश के साथ साथ एशिया का सबसे हाइट पे ये पुल बना है जिसका नाम है कंदरोर पुल। और सतलुज नदी पर ये बना है। जब भी शिमला जाते हैं तो इस पुल से ही क्रॉस होके जाना पड़ता है। तो 1965 में इसकी, अम, अ, इसकी उद्घाटना, उद्घाटन जो है वो इसका 1965 में किया गया था। हिमाचल के साथ साथ एशिया का भी सबसे हाइट पे बना ये पुल है। नेक्स्ट वन, सुकेती जीवाश्म पार्क कहाँ पे स्थित है? तो सुकेती फॉसिल पार्क Himachal Pradesh के जिला सिरमौर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर ने 2006 में अपने हजार साल के निर्माण पर अपना स्थापना दिवस मनाया था? तो 2006 में ऐसा कौन सा जिला है जिसने अपना स्थापना दिवस बनाया था 1000 साल पूरे होने पर? तो उस जिले का नाम है जिला चंबा। आपको बताना है कि चंबा शहर की स्थापना किसने की थी। नेक्स्ट वन, संजय कुमार परमवीर चक्र विजेता का संबंध हिमाचल के किस जिले से है? तो संजय कुमार जी जो हैं उनको परमवीर चक्र से नवाजा गया है और ये संबंध रखते हैं Himachal Pradesh के डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर से। Next one, Himalayas abode of light के पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो Himalayas abode of light book जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? निकोलस रोरिच के द्वारा ये लिखी गई है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, Himachal Pradesh के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? Who was the first chief minister of Himachal Pradesh? तो डॉक्टर वाई एस परमार Himachal Pradesh के पहले मुख्यमंत्री थे। और वर्तमान की बात करें तो जयराम ठाकुर जी जो कि डिस्ट्रिक्ट मंडी से संबंध रखते हैं, ये वर्तमान के Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री हैं। और हाल ही में Himachal Pradesh के राज्यपाल जो हैं गवर्नर वो चेंज हुए हैं। तो करंट अफेयर का क्वेश्चन है, आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि Himachal Pradesh के वर्तमान के गवर्नर कौन बनाए गए हैं। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, आप हमारे साथ जुड़ें व्हाट्सएप पे, उसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर पीडीएफ्स नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। सो व्हाट्सएप के साथ आप ज़रूर जुड़ें। वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे जल्दी ही सेकंड पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।